कोई राम भक्त आए हैं। हाँ जी, राम भक्त, बताएँ क्या कहना चाहते हैं? हाँ जी।
भाई तुम वो उस दिन buddhism के डिबेट को तुमने अधूरा छोड़ दिया था।
अच्छा, तो देखिए फिर तू तड़ाक करोगे तो आज भी अधूरा ही छूट जाएगा। यहाँ पे अगर डिबेट करना है, तो फिर आपको सही वे में डिबेट करना होगा, डिबेट नियम को पालन करना होगा। तो मिस्टर Chaube डिबेट नियम पता है ना?
हाँ, आपने buddhism हाँ मुझे पता है।
क्यों Chaube, है ना? हाँ, अब बताइए क्या वैसे तो आप फ़ोटो तो लगा के आए हैं कृष्ण का, तो डिबेट आपको buddhism पे क्यों करना है?
हाँ।
बुद्धिस्ट हैं आप?
क्यों ना करूँ?
बुद्धिस्ट हैं? क्यों?
तो आप अगर आप अगर hindu धर्म पर सवाल उ- उ- उठाओगे तो मैं buddhism पर डिबेट।
हाँ। हम हमको तो आज तक hindu ही लिखवाया गया है हर जगह सर्टिफ़िकेट में, तो आपको जो है buddhism पे हाँ, तो जाइए ना लामा लामा से गए हैं डिबेट?
हाँ तो बौद्ध भी हि- hindu ही थे। बौद्ध ही संविधान के हिसाब से hindu ही है।
लामा से आपने शंकराचार्य को लामा के पास काहे नहीं भेज देते हैं डिबेट करने के लिए? एक बार लामा और शंकराचार्य का डिबेट हो जाता ना।
बौद्ध भी नहीं, मैं अपने धर्म पे बात कर रहा हूँ, बौद्ध भी hindu ही है पर संविधान।
तो अपने घर में अप वही मैं बोल रहा हूँ कि जब हमको आज तक बचपन से hindu बताया गया, तो डिबेट आपको buddhism पे काहे करना है? हम तो कह रहे हैं कि हम आपसे hindu पे करेंगे। अब बताइए, बचपन से हमको बुद्धिस्ट का सर्टिफ़िकेट दिलवाए होते, फिर तो डिबेट कर लेता मैं, फिर तो करता जम के करता। लेकिन हमको बचपन से नहीं एक अच्छा एक बात बताओ अच्छा एक Chaube एक बात बताएँ हमें कि भारत में जो शूद्र हैं, यानी कि ओबीसी पिछड़ा वर्ग और जो अंत्यज हैं एससी-एसटी वो किसमें आते हैं?
कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से बौद्ध भी बौद्ध जैन सिख सब hindu है।
वो बुद्धिस्ट में आते हैं या hindu में आते हैं? आते किसमें हैं?
hindu है। hindu है।
hindu है ना? hindu हैं। तो फिर आपको किसी पिछड़े, अति पिछड़े, शूद्र अछूत से आपको hindu पे काहे नहीं डिबेट करनी है? काहे भाग रहे हो? आपको लगता है कि आपके hindu धर्म में कमी है, आप टिक नहीं पाओगे अपने ही लोग से, ऐसा डर है क्या आपको?
भाई कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से बौद्ध जैन सिख hindu है।
हैं? तो अरे तो सिख hindu हैं तो जाइए ना लामा से जाके काहे नहीं डिबेट कर लेते? यहाँ पे आपको अपने धर्म पे डर लग रहा है।
बौद्ध भी आपके बौद्ध जैन।
अच्छा चलो हम करेंगे, buddhism पे भी डिबेट करेंगे, लेकिन उससे पहले हम जो है आपके जो ब्राह्मणिज़्म है उस पर डिबेट करेंगे, ठीक है? मंज़ूर? हाँ जी।
पहले पहले buddhism buddhism पे डिबेट करो ना।
क्या हुआ? अरे buddhism में करेंगे ना, पहले घर देखेंगे ना, फिर पड़ोसी का देखेंगे। हम पहले अपना घर देखेंगे। एक काम करते हैं, पहले अपना घर देखते हैं कि हम लोग का घर जो है कितना साफ़ है, फिर हम देखेंगे पड़ोसी का कितना साफ़ है। मंज़ूर है? हैं? क्या हुआ? देखिए Chaube जी को तो लग रहा है स- साँप सूँघ गया।
buddhism पे डिबेट करके दिखाओ।
देखिए, ये पड़ोसी पे पड़ोसी पे। अरे हम कह रहे हैं ना पहले अपना घर देख लेते हैं हम लोग। हम तो कह ही रहे हैं कि पड़ोसी का भी देखेंगे, पहले अपना घर एक बार देख लेते हैं, सबको दिखा लेते हैं कि हम लोग का घर कितना साफ़-सुथरा है, तब तो कंपेयर करने में मज़ा आएगा ना कि पड़ोसी का घर हम लोगों से बुरा है या अच्छा है, हैं?
हाँ तो
ठीक है ना? चलें, चलें Chaube एक बात बताइए आप लिख के आए हैं राम भक्त, तो क्या होता है वैसे राम भक्त? राम जो हैं उनकी ज़रा 5 अच्छाई आप हमें बताएँगे कि राम की क्या 5 अच्छाई थी? बताइए।
क्या थी नहीं थी, मर्यादा पुरुषोत्तम राम थे।
मर्यादा पुरुषोत्तम राम थे, तो उन्होंने अपनी गर्भवती बीवी को घर से काहे बाहर निकाल दिया था?
भाई मैं उत्तरकांड को नहीं मानता।
हुँ।
उत- उत्तरकांड को नहीं मानता।
किसको नहीं मानते? आपने वाल्मीकि रामायण आपने लिखा है? हुँ।
वाल्मीकि जी की रचना नहीं है उत- उत्तरकांड।
नहीं, हम पूछ रहे हैं कि वाल्मीकि रामायण आपने लिखा है?
नहीं।
आपने नहीं लिखा है ना? तो जो आपको प्रकाशन जो सुन सुनिए, सुनिए वाल्मीकि जी ने नहीं लिखा है उत्तरकांड।
वाल्मीकि जी ने नहीं लिखा वो उत्तरकांड।
वाल्मीकि जी कौन-सी सदी में थे? सबूत मिला है कोई कि वाल्मीकि जी ने कौन-सी रामायण लिखा है?
सब सबूत तो गौतम बुद्ध भी नहीं मिला है।
वाल्मीकि का कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस मिला है? गौतम बुद्ध का देखिए फिर आप फिर मिला है, उनका मिला है, उस पर हम चर्चा करेंगे।
गौतम बुद्ध का
लेकिन कहा ना पहले अपना घर देख लेते हैं, फिर पड़ोसी का चर्चा करेंगे। आप अभी ही तुरंत अधीर हो गए। अपना घर साफ ही नहीं हो रहा है, पड़ोसी का तुरंत साफ करवाने पहुँच जा रहे हैं। हम करेंगे, पड़ोस की भी बात करेंगे, लेकिन आप जो है अभी मत भागिए, पहले अपना घर अच्छे से साफ कर लेते हैं, फिर पड़ोस पर आते हैं। तो पहले ये बताइए, वाल्मीकि का कोई सबूत मिला है? क्यों राम भक्त? वाल्मीकि का उन्होंने अगर लिखा है रामायण तो उनका कोई सबूत मिला है?
भाई तुम buddhism से क्यों भाग रहे हो?
देख लीजिए, ये ये फिर से फँस गया ये, ये डिबेट नियम का उल्लंघन मिस्टर Chaube ये डिबेट नियम का उल्लंघन मानूँगा मैं इसको। मैंने क्या कहा, हमारी शर्त यही हुई है कि पहले हम अपना घर अच्छे तरह से डिस्कस कर लेंगे, हमारा घर कितना साफ है, क्योंकि हम दोनों में से किसी का घर buddhism नहीं है। अगर आप मेरा बचपन से लिखवाया गया रहता कि मैं बुद्धिस्ट हूँ, तब मैं खुल के चुनौती देता, तमाम यहाँ के लोगों को चुनौती देता, खुल के कहता कोई माई का लाल जो है आके हमसे डिबेट कर ले। लेकिन ये दुर्भाग्य है कि हमको बचपन से हमको हिंदू लिखवाया गया, हर जगह। और आज मैं इस बात पे भी रेडी हूँ कि उस पे भी करूँगा, लेकिन उससे पहले ये नियम होना चाहिए कि पहले अपना घर हम लोगों का कितना साफ है, इस पर चर्चा हो, तब हम पड़ोसी से तुलनात्मक ढंग से देखेंगे कि पड़ोसी का साफ है कि नहीं है। और अगर आप फिर से बिना अपना घर पर बात किए हुए इधर-उधर भागोगे तो डिबेट नियम का उल्लंघन समझूँगा मैं। तो चलिए बताएँ ज़रा हमें कि वाल्मीकि का क्या-क्या एविडेंस मिला है?
भाई संविधान के हिसाब से बौद्ध, जैन, सिख सब हिंदू है।
कौन-सी सदी कौन-सी अरे तो सब हिंदू सब जब सब हिंदू हैं तो जाके आप अपने घर में आप अपने लिखवाओ ना कि आप बौद्ध हैं। भारत के जितने शूद्र हैं अभी 22 प्रतिज्ञा हुई थी तब तो लग गया था मचा। तुरंत जब सब हिंदू हैं अच्छा ये हिंदू शब्द कितना पुराना है? चलें इसी पर बात कर ले। तो वैसे हिंदू पुराना है या बुद्ध शब्द पुराना है? जब सिख हिंदू हैं, जब बुद्ध भी हिंदू हैं, जब आपके ईसाई भी हिंदू हैं, मुस्लिम भी हिंदू है, जब सब हिंदू ही हिंदू है, जैन भी हिंदू हैं, तो हिंदू शब्द कितना पुराना है? बताएँ ज़रा हमें।
तो आप एक बार बोलिए कि आप अपने आप को हिंदू नहीं मानते, एक बार आप बोल सकते हैं?
सब चीज़ से पहले जो हमारे सवाल है उसका आप जवाब देते जाइए। मैं पूछ रहा हूँ कितना पुराना है हिंदू? बताइए, हिंदू शब्द कितना पुराना है?
नाइनटीन फिफ्टी में एक एक्ट आया, आया था जिसके हिसाब से जो हिंदू नहीं है वो शेड्यूल ट्राइब्स में नहीं आता है।
हुँ।
अब बोलो तो मैं आपको ईमेल भी करता हूँ।
आपने कहा कि 19 19 नहीं 19 क्या बताया आपने?
बोल रहा हिंदू नहीं है, रिजर्वेशन छोड़ दीजिए।
19?
Nineteen fifty.
1950 एक अब ज़रा एक बात बताइए 1950 कि 1950 की एक्ट की बात कह रहे हैं और ये देश आज़ाद होने की बात है। आप ये कहना चाह रहे हैं कि भारत में पिछले 77 साल में हिंदू शब्द आया है, उससे पहले भारत के लोग हिंदू नहीं थे? क्यों अभिज्ञान Chaube? पिछले 77 साल में 77 इयर्स में सब लोग हिंदू हुए हैं, सबने धर्म परिवर्तन कर लिया है, उससे पहले क्या थे? क्यों अभिज्ञान Chaube? बताएँ भाई।
Hello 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 फिर से बताइए थोड़ा, मैं फिर से अपना क्वेश्चन रिपीट कीजिए, मेरा नेट थोड़ा चला गया था।
हाँ जी, अभिज्ञान Chaube बताइए। हाँ, बोलिए ना। मैं कह रहा हूँ कि आप पिछले 77 साल से पहले आपको नहीं पता था कि भारत के लोग हिंदू हैं, कब पता चला? एक तो आपने बता दिया कि 1950 में आया, चलिए ठीक है 1950 में आया। उससे पहले हिंदू आप क्या प्रयोग करते थे? कब से आप हिंदू कहना शुरू किए हैं अपने को? बताइए।
पहले हम सनातन थे।
अच्छा, उसके पहले आप सनातन थे। अच्छा, एक बात बताइए, जब आप सनातन थे, तो विवेकानंद जो हैं, नाम सुना है आपने विवेकानंद का?
हाँ।
वो कौन से धर्म के थे? विवेकानंद कौन से धर्म के थे? बोलिए चौबे। क्या हुआ? ये जो है कोमा में चले गए। अगर ये अभी बता रहे थे कि सब हिंदू थे, हिंदू थे। विवेकानंद का धर्म बताने में कोमा में चले गए। क्या हुआ चौबे महोदय? ओ चौबे महोदय, हम्म? इनकी तो आवाज़ हमें नहीं सुनाई पड़ रही है। ओ अभिज्ञान चौबे, भाई आप लोगों में से थोड़ा सा कंफर्म कीजिए भाई, किसकी साउंड गई है किसकी नहीं। ये भाग गए ये। ब्लेच प्लेच जी, मेरी साउंड आ रही थी कि ये वो भाग गए वो?
भाग गए, भाग गए। <laughs>
अच्छा भाग गए, बताइए। वो बंदे को केवल ये पूछ दिया गया कि विवेकानंद का कौन सा धर्म था तो ये भाग गया। ये आए थे हिंदू धर्म बताने के लिए, तो ये आ गए, इनको जोड़ रहा हूँ मैं। अभिज्ञान चौबे, हाँ जी, अब आ रही है साउंड?
हेलो।
अभिज्ञान चौबे।
वो भी हिंदू ही थे।
वो अच्छा, वो हिंदू थे। तो एक बात बताएँ कि जब कोई हिंदू होगा तो अपने धर्म के लिए काम करेगा, अपने धर्म के लिए काम करेगा ना? हम्म, क्यों अभिज्ञान चौबे?
हम्म।
अच्छा, तो विवेकानंद ने अपने धर्म के काम करने के लिए कौन सी संस्था बनाई थी?
हाँ।
कौन सा अपना धर्म का नाम लिया था जिसके उनके जो फॉलोअर थे वो लोग कौन सी संस्था चलाते थे? बताइए जरा हमें। विवेकानंद का जो संस्था था उसका क्या नाम था जिसकी स्थापना किए थे वो अपने फॉलोअर के लिए? बताइए। नहीं पता हो तो आप बोल दीजिए कि नहीं पता है, हम लोग बता देंगे। ओ मिस्टर चौबे, चौबे, चौबे सुन रहे हैं ये?
हाँ।
हाँ, अब सुनाई पड़ा भाई। हाँ तो मिस्टर चौबे जी, आप एक बात बताइए कि विवेकानंद ने जब अपने धर्म की स्थापना की, मतलब उन्होंने अपने अनुयायियों के लिए कि तुम हमारी बात को फॉलो करो, तो उस संस्था का क्या नाम था?
भाई विवेकानंद मत जाओ।
अच्छा, नहीं जाएं? विवेकानंद पे ही अब नहीं जाएं?
नहीं।
बताइए। अच्छा चलो एक काम करते हैं, हम चलते हैं राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय जो हैं उन्होंने अपने लोगों के लिए, उनकी बातों को मानने के लिए एक संस्था की स्थापना की थी।
भाई वो ईस्ट
क्या नाम था उस संस्था का?
भाई वो ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए काम करते करते थे वो पैसों के लिए जो भी करते थे।
अच्छा, अच्छा, ईस्ट इंडिया के लिए काम करते थे। अच्छा, कौन से आपके नज़र में कौन से समाज सुधारक अच्छे थे? बताइए। आपके समाज सुधारक, हम लोगों के नहीं, आपके समाज सुधारक कौन से व्यक्ति थे?
शंकराचार्य शंकराचार्य।
शंकराचार्य के शंकराचार्य थे।
सभी buddhism को बीजेपी हरा दिया।
अच्छा, इनके बारे में आपका क्या ख्याल है अ, मूल शंकर त्रिवेदी के बारे में?
भाई मैं एट से सुन के शंकराचार्य की बात कर रहा हूँ, आदि शंकराचार्य, आदि गुरु।
हाँ, मैं वही अरे तो वही मैं पूछ रहा हूँ, मूल शंकर त्रिवेदी उर्फ दयानंद सरस्वती ने एक समाज की स्थापना की थी, उसका क्या नाम था? हाँ जी, वो तो आपके शंकराचार्य को भी चुनौती दे देते थे। आपके तमाम जितने लोग थे ब्राह्मण संप्रदाय, सबको चुनौती देते थे। तो उन्होंने कौन से धर्म की स्थापना की थी, बताएंगे आप? क्यों अभिज्ञान चौबे?
देखिए, ये तो मुँह ही नहीं खोल रहे हैं। अरे भाई
तो आर्य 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 समाजी थे मूर्ति पूजा को खंडन कर दिए और पुराने को नहीं मानते।
आर्य थे, किए थे ना? तो एक बात बताइए आर्य समाजी हिंदू नहीं आ आर्य समाजी हिंदू नहीं होते हैं? हुँ?
वो भी हिंदू लेकिन उनका कुछ नजरिया अलग है।
अच्छा, वो भी हिंदू हैं? तो जब आर्य समाजी जब हिंदू हैं, तो फिर उन्होंने स्थापना क्यों की आर्य समाज की?
हिंदू
हिंदू समाज ही क्यों नहीं आगे बढ़ते रहे? ये हिंदू समाज है। उन्होंने आर्य समाज की फिर स्थापना क्यों की?
क्योंकि
हुँ।
क्योंकि कुछ वो वो थे जो हिंदू लेकिन वो भगवान की मूर्ति पूजा और पुराणों को नहीं मानते थे, मूर्ति पूजा को नहीं मानते थे।
तो एक बात बताइए कि जब मूर्ति पूजा को नहीं मानते थे या हिंदू ही थे, तो वो भी अपने संस्था को कहते कि हमारा हिंदू ही संस्था है। उनको अलग से समाज बनाने की क्या ज़रूरत पड़ गई, हैं?
क्या
कोई भी व्यक्ति आप कह रहे हैं कि हिंदू है हिंदू है और सब अपना-अपना अलग-अलग धर्म, संप्रदाय, मजहब बना के घूम रहे हैं।
वो उनका
सब के सब जो है अपना अलग-अलग बना के घूम रहे हैं, आपका कोई हिंदू नहीं था। आपकी हकीकत ये है कि आपके उसी समय जो दयानंद सरस्वती थे, उन्होंने किताब लिखी 1875 में, आपका कोई हिंदू धर्म नहीं था, कोई सनातन नहीं था।
जी।
अगर सनातन रहता तो विवेकानंद भी कहते हैं कि हम रामकृष्ण परमहंस मिशन नहीं, बल्कि हम जो है स्थापना अपने ही सनातन धर्म को रिस्टोर्ड कर रहे हैं। अगर आपका रहता सनातन धर्म तो चाहे राजा राम मोहन राय हों, चाहे केशव चंद हों या देवेंद्र नाथ जो भी लोग हों, ये सब लोग नया समाज, प्रार्थना समाज, पुराना समाज, असली समाज, नकली समाज, इसकी स्थापना नहीं करते गायत्री परिवार। सब अपना अलग-अलग बना के चले गए, जिससे ये साफ-साफ पता चलता है आपका कोई भी सनातन नहीं था। सनातन तो नाम पहली बार सनातन के नाम पे सारा खेल रचा है एनी बेसेंट एक विदेशी ने।
मैं दो मिनट बोल लूँ?
एक विदेशी महिला आई थी, उसने पहली बार सनातन नाम लिया था।
मैं
आप कोई सनातन-वनातन नहीं थे।
मैं दो मिनट बोल लूँ?
आपके तमाम ब्राह्मण जो हैं अलग-अलग बिल्कुल दूँगा समय, रुकिए ना अभी सुन लीजिए।
दो मिनट।
आपके सारे ब्राह्मण जो हैं अलग-अलग समाज बना के अपना-अपना समाज बना रहे थे। आपका कोई हिंदू धर्म नहीं था, ना कोई आपका सनातन धर्म था। सनातन नाम एनी बेसेंट ने किताब लिखी है सनातन धर्म पे। उसने पहली बार सनातन धर्म क्योंकि सनातन और धर्म दोनों ही एडजेक्टिव है, उस नाम का कोई धर्म ही नहीं है। वो सिर्फ़ और सिर्फ़ थियोसॉफिकल सोसाइटी जो थी, उसकी एनी बेसेंट उसकी ये कल्पना, आपकी तो है ही नहीं। नहीं तो ये बात अगर आपका सनातन धर्म होता, तो भाई दयानंद सरस्वती आर्य समाज की क्यों स्थापना करते? नया समाज, पुराना समाज, हैं, ये समाज, ब्रह्म समाज, रामकृष्ण परमहंस मिशन, ये सब की स्थापना क्यों होती? सब बोलते हैं कि हम हिंदू हैं, हिंदू समाज है हमारा। आपका कोई समाज नहीं था। अब बोलिए क्या कहना चाहते हैं?
जी, मैंने पहले बुद्ध यूनिवर्सिटी किया, आपने मना किया ठीक है, लेकिन जब मैं गया कि आप आपको हिंदू मानते हैं कि नहीं, तो ये देश नहीं आपके आप जो मानते हैं आपके गौतम बुद्ध को चाहे मैं जो मानता हूँ उससे तो चलेगा नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन से चलेगा।
बोलिए। हुँ। हुँ। सुनिए, फिर पड़ोसी पे गए, गौतम बुद्ध पे चलेगा। अब आपको जब ये बात पता ही है कि सब चीज़ जब कॉन्स्टिट्यूशन से चला है, तब काहे आए हैं धर्म बचाने के लिए? जब कॉन्स्टिट्यूशन से चला है, तो जिसकी ये फ़ोटो लगाए हैं ना कृष्ण की, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाएँगे फिर, समझ रहे हैं ना?
कैसे?
कैसे? ये बताइए अ, ए एक बात बताइए अ।
कॉन्स्टिट्यूशन फ्रीडम टू रिलीजन है।
अन कृष्ण की सारी हरकतें अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। पूछिए कैसे? पूछिए।
तो संविधान हमें क्यों आजादी देता है आजादी की?
कृष्ण के बारे में जितनी बातें बताई गई हैं, सुनिए सुनिए कृष्ण की जितनी भी बातें बताई गई हैं सब अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं। मैं बताता हूँ कैसे। कृष्ण जो हैं, 2 भाइयों की लड़ाई चल रही है और दोनों को हत्या के लिए एक-दूसरे की उकसाते हैं। जब अर्जुन कहता है कि सामने मेरे बंधु-बांधव हैं, कैसे मैं इसकी हत्या करूँ, कैसे मैं मारूँ? तो उसको बाकायदे मोटिवेशनल क्लास लगा के और उसको हत्या के लिए उत्प्रेरित करते हैं। जबकि कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि भैया आप सीधे किसी की हत्या नहीं कर सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनली आपको बात करनी पड़ेगी। तो इन्होंने तो पूरा का पूरा महाभारत ही करा दिया। आप आज की डेट में कहेंगे सुनिए हैं?
जो कौरवों ने किया था वो सही था। जो कौरवों ने किया था सही था।
भाई सही है या गलत है आप कौरव क्या किए थे?
जो कौरवों ने किया था वो सही था।
बताइए तो ज़रा हमें, क्या किए थे?
क्या नहीं किए थे?
हुँ, क्या किए थे ज़रा बता दीजिए हमें?
चीर चीर चीरहरण किसने किया था? लाक्षा मारने की कोशिश पांडव किसने की थी?
हैं? क्या किया था? अच्छा, अच्छा।
चीरहरण किसने किया था?
चीर अच्छा एक ए- अच्छा एक बात बता अच्छा एक एक बात बताइए, चीरहरण घटना खराब थी, हम मानते हैं, चीरहरण घटना खराब।
लाक्षा मारने की कोशिश किसने की थी?
लेकिन चीरहरण से जस्ट पहले क्या हुआ था? चीरहरण के लिए उसको मौका किसने दिया था? एक कहा एक बात होती है ना कि आप जो है अपने घर की महिला को किसी से बेच देंगे, किसी का गुलाम बनवा देंगे, तो वो तो उसके साथ आपने उसको परमिशन दे दी ना कि तुम उसको गलत कर रहे हो, तो गलत कर सकता है वो। तो इसका प्रोत्साहन उसको किसने दिया कि वो भरे दरबार में किसी महिला को चीरहरण कर रहा है?
भाई
इसकी परमिशन उसको किसने दी थी? ज़रा ये बताइए हमें। अभिज्ञान Chaube.
भाई उन्होंने छल छल करके युधिष्ठिर को वचन में बांधा था।
हाँ। हैं? क्या किया था?
छल करके वचन में बांधा था।
अच्छा, वचन में क्या बाँधा था? क्या हुआ था घटना ज़रा खुल के बताएँगे? उससे पहले क्या हुआ था? चीरहरण की घटना से पहले उसकी हिम्मत कैसे पड़ गई कि किसी की बीवी को भी भीड़ में बीच में लाके चीरहरण कर रहा है, उसके सामने उसके 5 पति हैं और वो 5 पति कुछ नहीं कर पा रहे हैं। ये क्या हुआ था ज़रा पूरा बताइएगा प्रसंग हमें, ज़रा बताइए।
जी वहाँ पे खेल खेला गया था जिसमें कौरवों ने छल से
हुँ। कौन-सा खेल था? कौन-सा कौन-सा खेल हुआ था ज़रा ये बता दीजिए?
जुआ।
बताइए, आपके तो ईश्वर लोग जुआ भी खेलते थे, हैं? ये जुआ खेलना वैसे अच्छा जुआ जुआ खेलना अच्छा होता है या खराब होता है?
भाई उन्होंने छल करके उन्हें वचन में बांधा था।
हैं?
भाई मेरे नजर तो खराब होता है।
जुआ खेलना खराब होता है। तो ये बात जो है अ, क- जो कृष्ण को मानने वाले आपके जो कौरव हैं, पांडव हैं, इन लोगों को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि जुआ खेलना सही है कि गलत है, क्यों?
भाई कौरव तो थे ही गलत और उन्होंने पांडवों को, को भी
तो ए- दूसरा कोई गलत है तो आप कैसे गलत हो जाएँगे? आप तो सही होने चाहिए ना।
भाई वचन में बांधा था वचन में बांधा था।
आप सही तब होंगे ना जब सुनिए अ, वचन क्या होता है? कौन-सा वचन होता है ज़रा हमें बता दीजिएगा? हुँ, ये कौन-सा वचन में बाँध दिया था ज़रा ये बता दीजिए?
वचन में
क्या क्या वचन था? बता दीजिए, बताइए, हम लोग सुनेंगे। क्या वचन था वैसे? बोलिए।
वो खेलने का वचन था उन्होंने छल
क्या खेलने का वचन था भई? मैं तो कह रहा हूँ आपको कोई बुलाए कि आओ आके जुआ खेलो, आप जुआ खेलने पहुँच जाएँगे?
जुआ।
बोलिए। आपसे कोई कहे कि आओ तुम्हें इसकी कसम है, उसकी कसम है जुआ खेलने, आप जुआ खेलने पहुँच जाएँगे?
हाँ ठीक है। ठीक है उसमें युधिष्ठिर की गलती थी लेकिन कौरवों ने जो किया वो सही था।
आपने ये कहा कि उसमें युधिष्ठिर की गलती थी। चलो युधिष्ठिर की गलती हम मान लेते हैं, लेकिन उसके अलावा उसके 4 भाई भी तो थे। उन 4 भाइयों ने कैसे सहमति दी थी कि भाई तू जुआरी कहाँ बन रहा है? वो सब खराब हैं और खराब के साथ जुआ जब अ, अच्छा उससे पहले भी जुआ हुआ था कि वो पहली बार जुआ थी? जब चीरहरण हुआ था उससे पहले भी जुआ हुआ था?
नहीं पहली बार की।
या पहली बार घटना थी? हुँ? पहली बार थी। तो जब लाख का महल में जलाया गया था तब कौन-सी घटना हुई थी, जिसमें इन लोगों को जंगल जाना पड़ गया था? हुँ, क्यों? उसके पहले क्या हुआ था? बताइए।
लाक्षा के भाई वो तो बोला कौरवों ने छल छल कर करके भेजा था उन्हें।
हैं? छल करके भेजा था?
कर्ण कर्ण
ऐसे ही भेज दिया था या उससे पहले भी जुआ में इ- उससे पहले भी जुआ में हारे थे?
कर्ण भी अधर्मी था कौरव भी अधर्मी थे।
अच्छा, कौरव भी अधर्मी थे और कर्ण भी अधर्मी। अब पांडव क्या थे? पांडव क्या थे? बोलिए, खुल के बोलिए, Chaube.
अर्जुन का नाम सुना है?
अरे मैं मैं पूछ रहा हूँ आपसे कि जब इनको लाख के महल में जब जलाया गया था, तो उससे पहले जो है ये कैसे क्या ऐसा घटना हुआ था कि इनके पास राजपाट भी अ, बँटवारा हो गया, राजपाट भी था और फिर भी इनको जंगल में जाके लाख के महल में रहना पड़ गया। हुआ क्या था उस समय? बताएँगे आप ज़रा? हुँ।
पांडवों के पिता पांडु की जब से मृत्यु हुई तब से उनके साथ छल ही तो हुआ है।
क्या हुआ है?
छल।
भाई आप छल-छल तो बार-बार कह रहे हैं, लेकिन आप ये नहीं बता पा रहे हैं कि भई ये जो बार-बार जो 2-2 बार जो जुआ खेल के या दोनों बार जो हार गए, यानी कि वो पहली बार घटना नहीं थी, दूसरी बार वो हारे हैं। यानी कि जुआरी की लत थी। एक बार मान लेते हैं कि कोई बंदा गया, उसको किसी ने दारू पिला दी और कोल्ड ड्रिंक के नाम पे कुछ मिला-उला के उसको पिला दिया, तो चलो एक बार वो कहा जाता है कि हाँ, उस नहीं पता था तो वो गलती से पी लिया, लेकिन अगली बार सतर्क रहेगा। यहाँ तो सरेआम पूरे महफ़िल के सामने जुआ खेला, पूरा राजपाट हार गया, फिर उसको जंगल चला गया। अब ये तो कहिए वो कौरवों को उनके बाप को कहिए कि उन्होंने फिर से दोबारा राज इन लोगों को दे दिया और उसके बाद से फिर दोबारा अ, खेल के हार गया और हारने के बाद से अपने तो हारा ही हारा, पाँचों भाई हैं अपनी बीवी को हार गए। मैं कह रहा हूँ कोई व्यक्ति इतना बड़ा जुआरी कैसे हो सकता है कि घर सुन लीजिए ना, घर की सारी संपदा हारने के बाद से अपनी बीवी को भी किसी दूसरे को दे दे।
इंद्रप्रस्थ उन्होंने
ये कौन इतना बड़ा गुनाह हो सकता है? भाई ये क्या आप जो हैं घर की बहन बहू-बेटी को बाज़ार में खड़ा कर दीजिएगा किसी दूसरे मर्द के स- हवाले जिसको आप जानते हैं कि खराब है, जो हमारा धन-संपत्ति प- पहले से ही छीन के रखता है, तो आपको नहीं पता है कि उसके साथ वो बुरा करेगा।
श्री कृष्ण
क्या सोच के उन्होंने उसको हार गए थे? द्रौपदी को क्या सोच के हारे थे वो? ये बताइए ज़रा हमें। आप ज- अ हुँ।
लाक्षागृह के बाद इंद्रप्रस्थ कृष्ण की मदद से उन्होंने बनाया था।
क्या हो गया था?
लाक्षागृह के बाद इंद्रप्रस्थ जब उन्हें मिला था उन्हें कृष्ण की मदद से बनाया था इंद्रप्रस्थ।
जो पूछ रहा हूँ जवाब आप नहीं दे रहे हैं अभी भी। अभी भी जो मैं पूछ रहा हूँ उसका आप जवाब नहीं दे रहे हैं। मैं आपसे जो पूछ रहा हूँ कि जब दूसरी बार हार गया, तो कोई व्यक्ति ये जानते हुए भी कि कौरव जो है हमारे साथ अच्छा भीम जो है, भीम को तो बचपन में दुर्योधन जो है एक बार जहर-वहर खिला के या कुछ नशा खिला के उसको तो पानी में फेंक दिया था ना, जहाँ शेषनाग के यहाँ चला गया था वो। तो जब इन लोगों को अच्छी तरह से पता था कि कौरव जो हैं हमारे सगे नहीं हैं, फिर भी उसके सामने अपनी बीबी को उसके सामने हार के उसका गुलाम बनवा देना, इससे क्या इन पाँचों पांडवों का सही चरित्र था ये? ये ज़रा पहले मुझे क्लियर कीजिए। क्या सोच के हारे थे सब?
हाँ तो चीर तो उसमें ऐ- ऐसा कहा था कि तुम उसे चीरहरण भी कर सकते हो।
हम्म। मतलब आपको ये सही लगता है कि आप जिसको बुरा समझते हैं उसके घर अपनी बहू बेटी दे देंगे, अपनी बीवी दे देंगे उसके यहाँ, ये आपको सही लगता है? क्या सोच के देंगे आप? आपके मन में क्या है कि वो उसके साथ चीरहरण नहीं करेगा? आप जाके देखेंगे कि वो चीरहरण कर रहा है कि नहीं कर रहा है, या उसके साथ कुछ गलत कर रहा है कि नहीं कर रहा है। बहू बेटी को किसी को भी आप बेच देंगे, उसका गुलाम बनवा देंगे। हम्म?
चीरहरण कर भी तो नहीं पाया था, कृष्ण ने आधा पे बचा लिया था।
हाँ, देख लीजिए, देख लीजिए, ये ये है इनका असली चेहरा अभिज्ञान Chaube का, समझ रहे हैं? इनको अभी तक ये बात रियलाइज नहीं हो पा रहा है कि पाँच व्यक्ति जो हैं इतने बड़े जुआरी निकले लत के, और उनको जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे हैं जो अपनी बीवी को हार जाता है। आज की डेट में कोई व्यक्ति जो जुआ खेलता है, आपने सुना होगा कि घर की अपनी बीवी का जेवर वेवर ले जाके बेच बाच के जुआ खेल लेता है, ये सब सुना होगा, दारू पी जाता है। आज की डेट में ये सब काम करता है तो उसको क्या बोलते हैं? तो मार पिटाई सुताई हो जाती है, किस कचहरी को चले जाते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख लीजिए कि कोई व्यक्ति अपनी बीवी को ही हार जा रहा है, ले जाके उसको भी बेच दे रहा है। इस पर इनका, इनके मुँह से शब्द ही नहीं खुल रहा है। ये इतने ज्यादा अंदर गिर गए हैं अभिज्ञान Chaube, इतने ज्यादा गिरे हुए चले गए हैं ये कि इनके मुँह से ये शब्द गलत ही नहीं निकल रहा है। इसको कहते हैं ब्राह्मणवाद। सारे बहुजन साथी देख लीजिए, सारे बहुजन साथी लोग दीजिए, चलें आप, बहुत हो गया आपका। सारे बहुजन साथियों देख लीजिए कि ब्राह्मण जो हैं किस हद तक गिर जाते हैं अपनी चीजों को डिफेंड करने के लिए। आप बहुजन भाई लोग सोचते हैं क्या कि कोई चीज जो है हम बोलें या ना बोलें, बोलेंगे तो क्या कोई कह देगा, कहीं कुछ गलत बोल देगा, कोई गाली दे देगा, या ठीक है कि नहीं है, क्या है क्या नहीं। आप देख लीजिए कितने बेशर्मी से ये व्यक्ति जो है इस चीज को नहीं बता पा रहा है कि कोई अपनी बहू बेटी को किसी दूसरे से जिसको खराब समझता है उसको कैसे बेच सकता है, उसकी कैसे गुलाम बना सकता है, उसको कैसे दे सकता है। अरे जब जान ही रहे हो कि वो खराब है तो गलत तो करेगा ही करेगा, क्या सोच के तुम क्या बेच रहे हो, हैं? तो ये इनकी कहानी थी। ये आए थे हिंदू धर्म डिफेंड करने, आपके दरअसल ये हिंदू धर्म था। आप क्या कंपेयर करोगे buddhism से या बुद्ध की बात आप करोगे? ये चेहरा है आपका। आप जो हिंदू धर्म हम लोग पर थोपने की कोशिश किए हैं ना, यही चेहरा हम लोगों को नहीं पसंद है। अगर आप यहाँ पे स्वीकार करते कि हाँ वो गलत है, ये गलत है, गलत चीज को गलत कहते हैं, आप गलत को गलत ना कहो और दूसरे की जिसकी सही चीज है उसमें आप आएँगे हमको गलती बताने, पड़ोस की बात करो। इसीलिए ये पड़ोस की पड़ोस की चिल्ला रहा था व्यक्ति की buddhism की बात करो, इसकी बात करो, उसकी बात करो। इन लोगों का ये हाल है।
चलें यहाँ पे और ब्लेज प्लेज कैसे हैं आप?
बहुत बढ़िया हूँ एसजे सर, आप कैसे हो?
हाँ जी, ठीक है।
ये एक्चुअली आए थे, वो बोल रहे थे उत्तरकांड नहीं मानते, तभी उनको पूछना चाहिए था युद्ध कांड तो मानते हो, तो फिर 115वां सर्ग जो है राम सीता को गाली बक रहा है, तू यहाँ जा वहां जा, उसके पास चला जा, उसके पास, उसका क्या हो?
हाँ, हाँ, नहीं, नहीं, वो सारी बातें हैं, उस पर तो हम लोग बहुत डिस्कशन किए ही किए हैं। दरअसल ये बार-बार स्विच कर रहे थे, तो इसीलिए मैं इनको ले आया था।
जी।
अभी तो ची- इनको दिखाना था मुझे बहुत सारी चीज़ है, लेकिन ये बंदा जो है, देखें होता क्या है ना कि कोई व्यक्ति गलत को गलत स्वीकार करे, लेकिन ब्राह्मणों में ये नीति ना पहले थी ना आज है। ये व्यक्ति जो आया था, ये कितना धर्मांध है कि इसको गलत चीज़ समझ में नहीं आ रहा था। ये हिंदू दयानंद, बताइए कोई हिंदू समाज रहता, कोई सनातन समाज रहता, तो कोई अलग-अलग अपना संप्रदाय क्यों लड़ बनाता? मुस्लिम में कितने मुस्लिम हुए हैं जो अपना अलग-अलग संप्रदाय बनाने गए हैं कि हम, अ, हमारा ये, ये बन गया, अब हम मुस्लिम नहीं रहे हैं, मुस्लिम ही हैं, अब हमारा ये संप्रदाय बन गया।
जी।
कितने गए हैं बनाने? इनके यहाँ कोई आर्य समाज बन रहा है, कोई प्रार्थना, कोई ब्रह्मो समाज। ये इसीलिए बिखरा हो रहा था क्योंकि उस समय कोई ऐसा समाज नहीं था। सारे ब्राह्मण जो हैं इनके सामने कस्टमर भरे पड़े हुए थे, सो कॉल्ड जितने भी जो अपने को क्षत्रिय समझते थे, वैश्य समझते थे, शूद्र, ये सब इनके लिए कस्टमर थे। और अंग्रेजों के समय इन सारे ब्राह्मणों में मारामारी चल गई कि चलो हम अपना अपना ना एक एक धर्म बना लेते हैं। सब बना रहे हैं, कोई रामकृष्ण परमहंस, कोई नया समाज, कोई पुराना समाज, कोई ब्रह्म समाज, कोई गायत्री समाज, सब बनाए जा रहे हैं।
<chuckles> <chuckles>
तो ये बता रहे हैं कि इनका कोई सनातन धर्म था, कोई ये था, तो भैया ये तो इतने सारे समाज फिर कैसे बन रहे थे? हुँ?
जी। अच्छा, मैं एसजे सर जुड़ा हूँ एक, आज तो दीपावली की पोल तो आपने खोल दी, तो थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं।
हम्म, हम्म।
पिछली स्ट्रीम में वो समुद्र मंथन की बात आई थी, उसका कुछ आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, और उसके बाद में फिर दीपावली के दीप प्रज्वलन की तो जो परंपरा है वो तो एक बुद्धिस्ट मेडिटेशन का टेक्निक भी है, दिया जला के उसके ऊपर मेडिटेशन करना वो भी है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अ, दूसरा उसके दूसरे दिन जो इन लोग कहते हैं बलि प्रतिपदा, जो अ, वामन अवतार लिया था, वो उसकी भी थोड़ी सी मैं एक्सपोज करना चाहता हूँ आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस।
हम्म।
अ, तो स्क्रीन, स्क्रीन शेयर कर सकता हूँ मैं?
हाँ, हाँ, जरूर, जरूर। हाँ, हाँ, जरूर, जरूर कीजिए, जरूर कीजिए।
तो उसके आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस जो है वो दिखाना चाहता हूँ।
हम्म, हम्म, देख लेते हैं ना, लगे हाथ सारा सारा चीज देख लेते हैं।
हाँ जी।
हाँ, ये आपका आ गया।
समुद्र मंथन ये इन लोग जो कहते हैं धन्वंतरी निकले थे, अब देख लीजिए ऊपर कौन निकल रहे हैं, बुद्धा निकल रहे हैं। <chuckles> ये
हम्म, हम्म, हम्म। और इनके पहनावे भी देख लीजिए, मतलब सर का जो भाग है ऊपर का, वो भी सब लोग देख लीजिए आप लोग।
हाँ।
ये सब जो हैं बौद्ध भिक्षु की तरह हैं।
हाँ जी।
और ऊपर देख लीजिए, ऊपर ये कौन निकल रहे हैं, ये देख लीजिए। समुद्र मंथन हो रहा है और ये कोई समुद्र मंथन, और नीचे भी ये जो लगाया गया है कछुआ है ये, जिसको ये कच्छप अवतार बना के रखे हुए हैं।
हाँ।
इस कच्छप के ऊपर जो है ये रखा गया है, एक पिलर टाइप का है और इसे पकड़ कर, यानी इन्होंने समुद्र मंथन की भी जो घटना है ना, वो buddhism की शिल्प कला से जो जातक कथाएं हैं वहां से इन्होंने कॉपी की है।
हाँ जी।
सारे सबूत हैं, सब लोग देख लीजिए एक एक चीज की।
और वहां से वही, और वहां से निकल रहे कौन, तो सब, सब बुद्धिस्ट अ, धन्वंतरी निकल रहे हैं, जो है बुद्धिस्ट सब लोग वही निकल रहे हैं।
हाँ। हाँ, हाँ। ये देख ये बोधिसत्व देख लीजिए ऊपर, बोधिसत्व लोग निकल रहे हैं इसमें से, समझ रहे हैं? सब लोग ध्यान से देख लीजिए कि किस तरह से इन घटनाओं को इसीलिए जो सचोत हैं, जब वो कंपाइल कर रहे थे अल-बरूनी का भारत, तब वो बोलते हैं कि अल-बरूनी जब आया था भारत में, तो उससे काफ़ी समय पहले ही जिन-जिन रास्तों से आया, उधर से buddhism हट चुका था।
हाँ।
इसीलिए उसको buddhism का आइडिया नहीं था। नहीं तो वो जिस तरह से ब्राह्मणिज्म के शब्दों को सुन-सुन के लिखा है, उसको पहले से आइडिया होता कि भारत में buddhism पहले से फला-फूला है, तो इसी घटना को ना और भी बढ़िया से लिखता, उससे और कुछ बहुत सच्चाई सामने आ जाती।
जी।
वो ब्राह्मणों की बात समझ-समझ के उसके हिसाब से लिखता गया, फिर भी पोल खुल जाती है ब्राह्मणिज्म की, तब भी।
<chuckles> तो ये तो था धनतेरस का अ, उसके बाद दीपावली का तो आपने अ, ये कर दिया।
जी। हुँ। हुँ।
अब आते हैं बलि प्रतिपदा वामन अवतार जो लिया था। ये इनको कहते हैं ये वामन अवतार है। आप देखिए, ये कौन है?
हुँ, हुँ, हुँ।
ठीक है।
इनके भी सर पे कोई बैठा हुआ है और हाथों की मुद्रा देख लीजिए।
<chuckles> और ये है पाल वही, ये है पाल वंश का। उससे पहले अगर हम लोग जाते हैं 5th एडी में, 5वीं सदी में, ये वामन कहते हैं इनको और ये बोलते हैं शिव वावन वामन कहते हैं, विष्णु नहीं हाँ, शिव वामन।
हाँ। हुँ, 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 हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो ये भी अ, ये यक्ष की तरह है, ये दूसरे वामन है, ये सब वामन हैं इनके।
हुँ। बताइए, पूरी बुद्धिस्ट शिल्पकला को उठा-उठा के और मैं क्या कहता हूँ कि सारे बुद्धिस्ट शिल्पकला को उठा के सब लोग क्या करते हैं, कहानी बनाते हैं। जैसे buddhism में जब अश्वघोष ने अपनी किताब लिखी, तो उसके आधार पर शिल्पकलाएँ बनाई गई और ब्राह्मणिज्म ने उन शिल्पकलाओं को देखकर अपने पुराण लिख दिए, कहानियाँ बदल के।
हाँ जी।
ये ये भारत का जो है इतिहास रहा है दोस्तों, देख लीजिए। <chuckles> हाँ।
ये देखिए, ये वामन है। <chuckles> और
अच्छा ये बामन जो हैं, ये दोनों तरफ से काहे वो पहने हुए हैं? इधर से भी एक जनेऊ पहने हैं और कमर में भी जनेऊ पहने हैं, कमे- कमर में भी जनेऊ पहने हैं।
नहीं, नहीं, वो एक्चुअली चीपर है। <chuckles> नहीं, नहीं।
ये देखिए मतलब चड्ढी चड्ढी जो है उसको भी तो जनेऊ हो जाएगा ना फिर ये।
हाँ, हाँ जी। हाँ। और हाथ में देखो वो रुद्राक्ष की माला है।
<laughs> हुँ, हाथ में देखिए माला है। अच्छा माला वाली से बात से मुझे याद आया कि फ़िलिस्तीन जो जगह है ना, ये सब कभी बुद्धिस्ट देश हुआ करते थे।
हाँ जी।
वहाँ के भी मुस्लिम जो है माला फेरते हैं।
जी।
दोस्तों वहाँ पे भी जैसा कि मैंने बताया था कि वहाँ की औरतें भी शादी के समय में जो बंगाली औरतें जैसे अ, जीभ निकाल के <humming> करती हैं सब, वैसे करती हैं शादी में और वहाँ के जो मर्द हैं मुस्लिम मर्द, वो भी ऐसे माला फेरते हैं, जो यहाँ पे आप माला देख रहे हैं। तो ये buddhism की परंपराएँ जो हैं, जहाँ-जहाँ मुस्लिम भले ही मुस्लिम बन गए हैं, लेकिन वहाँ पे कुछ-कुछ चीज़ें आप ट्रेसेस देख सकते हैं। हुँ।
जी, अच्छा ये तो वामन हम लोगों ने देख लिया, लेकिन कहीं पे भी वामन ने अ, इनका जो वामन है वो किसी बलि के ऊपर अपना पैर रखा हुआ दिखाई नहीं देता।
हुँ।
अच्छा इसमें ये जो
अच्छा इस इस बामन की इस बामन की एक और ख़ासियत है। ये बामन जो हैं हाथ में भी रुद्राक्ष है, कलाई में भी रुद्राक्ष है, गले में भी रुद्राक्ष है और कान और सर जो है पूरा buddhism की तरह है, बुद्धिस्ट की तरह है।
हाँ जी। हाँ।
और जनेऊ दोनों तरफ पहने हैं, <laughs> मतलब एक तरफ इधर भी और एक तरफ इधर भी।
ये। हाँ जी।
मतलब आप दोस्तों समझ लीजिए ये जनेऊ नहीं है, दोनों तरफ जनेऊ थोड़े होता है जी, एक इधर भी एक इधर भी, चड्ढी भी पहने हैं नीचे।
नहीं है। नहीं वो जनेऊ तो हम लोग ने डिबंक ऑलरेडी कर दिया है, वो है नहीं।
हुँ।
अच्छा, आप लेफ्ट में हाँ, लेफ्ट में एकदम नीचे देखोगे तो वो वो वराह दिखाई देता है वहां पे।
हाँ, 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 हाँ। हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, यहाँ पे जो इनका टोटेम है वो भी दिखाई दे रहा है। हुँ, नीचे भी बुद्धिस्ट कई लोग दिखाई दे रहे हैं, buddhism परंपरा के।
हाँ जी। अच्छा तो ये हाँ, ये पूरे है। तो तो ये तो किसी के ऊपर पैर नहीं रखा है।
हुँ, हुँ।
अब आते हैं जब हम बलि प्रति बलि का ये देखते हैं तो क्या स्कल्पचर्स देखते हैं, ये देखिए।
हुँ, हुँ।
अभी इसमें वामन गायब हो गया, ये कोई और ही आ गया और ये <laughs> पैर रखे इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं कि ये अ अ, बलि का नाश कर रहे हैं।
अच्छा, ये ये तो पूरा हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, और ये तो हाथ में धमचक जैसा भी कुछ ऊपर लिए हुए था।
हाँ, ये धमचक प- पहने हुए अ, लिए हुए है।
ऊपर ये हाथ में जो है ये देखिए <laughs> बताइए।
<chuckles> और इसको बोलते हैं बलि बलि का नाश करते हुए विष्णु वामन अवतार में बताते हैं। अभी ये वामन कौन और वो वामन कौन?
हुँ।
सबसे मजे की बात है कि ये ऐसे ये स्कल्पचर्स दिखाई देते हैं हम लोगों को और सबसे लास्ट में आते हैं, ये देखिए, ये वराह के जो यहाँ पे भी बुद्ध है, नाक के में नीचे नीचे ये सभी पूरा बताते हैं बलि का अ, जो उन्होंने नाश किया था वो विष्णु अवतार है।
और हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हाँ, हाँ। हुँ।
ये सब पूरे बोधिसत्वों की अ, मूर्तियां हैं। दोनों को कंबाइन करके इन्होंने कुछ कहानियां बना दी। अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट एक ध्यान देने की बात है कि जो ये बलि प्रतिपदा मनाई जाती है, वहां से विक्र-, विक्रम संवत चालू होता है।
हुँ, हुँ।
अब बताइए।
<laughs> तो तो ये तो विक्रम संवत तो उसका अभिलेख तो 9वीं सदी से मिला है, क्योंकि उससे पहले तो मालवा संवत होता था, विक्रम संवत तो होता ही नहीं था।
<laughs> जी। जी। <chuckles>
विक्रम संवत तो 9वीं सदी से पहले सबूत ही नहीं है विक्रम संवत का। मालवा संवत का ही नाम बदल के इन लोगों ने 9वीं 10वीं सदी में किया था।
हाँ जी।
उसके पहले इतने सारे इंस्क्रिप्शन मिल गए, एक नहीं 6 7 8 इंस्क्रिप्शन मिल गए और सब में मालवा लिखा हुआ था। फिर देखा गया कि 9वीं सदी में एक अभिलेख मिला जिसको वो वेकम और इस तरह से संबोधित कर रहे थे और उसी को अलबरूनी जब मेंशन किया तो उसने बोला भी कि यहाँ पे सारी चीजें जो हैं वो शक संवत के आधार पे ही चलती है। विक्रम का भी नाम आता है लेकिन वो बहुत नया ही है और उसकी कहानी जोड़ देते हैं बहुत पुराना।
हाँ जी।
और वो ये भी लिखता है कि झूठ बोलते हैं सब, ये सब झूठी कहानी सुनाते हैं।
हुँ। हाँ, हाँ।
<laughs> जी।
<chuckles> तो ये दीपावली की ये सब पोल खुल जाती है इनकी, ये विक्रम संवत चालू कर रहे हैं तो इसे और ये
देख लीजिए साथियों, वामन अवतार की भी पोल खुल गई। देख लीजिए कहाँ-कहाँ से क्या-क्या चीजें चोरी की गई हैं, सब लोग देख लीजिए ध्यान से। <laughs> बताइए।
जी।
अब साथियों सोचिए जरा, जरा सोचिए, कोई साथी पूछ रहे थे कि हम लोगों को दीपावली मनाई जानी चाहिए कि नहीं जानी चाहिए। सोचिए कि सारी शिल्प कलाएं buddhism की और इसको उठा-उठा के इन लोगों ने अपना क्या-क्या बना लिया।
क्या कहानियाँ कैसे ब- कितना इन सबने मेहनत की है और आज कितना मेहनत कर रहे हैं सब।
<laughs>
आज देखिए, आज ये कितना मेहनत कर रहा है कि कौरव दुष्ट हैं, लेकिन अपनी बीवी को जो बेच दिया, वो नहीं दुष्ट है।
<laughs>
वो नहीं दुष्ट है लेकिन।
<laughs>
<chuckles>